आज की इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं जेम्स इंग्लिश बुक के चैप्टर नंबर सेवन को। टाइटल है कलर्स ऑफ़ the earth. इस चैप्टर में हम एक भारतीय कलाकार के साथ हुए एक इंटरव्यू को पढ़ने जा रहे हैं, जो पारंपरिक पेंटिंग बनाती है। रंगोली विशेष अवसरों पर घरों और पूजा स्थलों को सजाने का एक पारंपरिक तरीका है, जिसमें चावल का आटा, रंगीन पाउडर और फूलों की पंखुड़ी जैसी सामग्री का इस्तेमाल करके रंगोली बनाई जाती है। अब इस चैप्टर में ज़िक्र हुआ है मधुबनी पेंटिंग का। तो जान लीजिए मधुबनी पेंटिंग होती क्या है। मधुबनी पेंटिंग बिहार की एक पारंपरिक कला है, जिस इसमें चमकदार रंगों और सुंदर डिजाइनों का इस्तेमाल किया जाता है। पहले लोग इसे दस दीवारों और फर्श पर बनाते थे, लेकिन अब यह कपड़े और कागज़ पर भी बनाई जाती है। इसमें फूल, जानवर और भगवान के चित्र बनाए जाते हैं। यह कला त्योहार और कुछ खास मौकों पर की जाती है और अब यह कला पूरे संसार में मशहूर है। तो चलिए अब आगे के चैप्टर को शुरू करते हैं। लिखा है, भारत एक ऐसा देश है जहाँ कई तरह की पारंपरिक कलाएँ पीढ़ी दर पीढ़ी चली आ रही हैं। मधुबनी पेंटिंग भी एक ऐसी ही खास कला है जो बिहार राज्य से शुरू हुई थी। आइए इस बातचीत में हम एक मधुबनी कलाकार नमिता जी से मिलते हैं और उनकी कला के बारे में जानते हैं। नेहा कहती है नमिता जी से, हेलो नमिता जी, आपसे बात करके बहुत अच्छा लग रहा है। आपकी बनाई हुई खूबसूरत पेंटिंग मुझे बहुत पसंद है। प्लीज़ बताइए, आपकी मधुबनी चित्र, मधुबनी पेंटिंग बनाना आपने कब सीखा, कब शुरू किया? नमिता कहती है, थैंक यू. मैंने करीब 11 साल की उम्र से ही मधुबनी पेंटिंग बनाना शुरू किया था। मैंने यह कला अपनी माँ और दादी से सीखी है। नेहा आगे पूछती है, क्या आप हमें बता सकती हैं कि जब आपने पेंटिंग बनाना शुरू किया तब कौन-कौन सी तकनीक और रंगों का इस्तेमाल किया जाता था? नमिता जी ने इस पर जवाब दिया कि जब मैंने पेंटिंग बनाना शुरू किया तब हम कोई भी आर्टिफिशियल रंग यानी इंसान द्वारा बनाए हुए रंगों का इस्तेमाल नहीं करते थे। केवल नेचुरल रिसोर्सेज से बनाए गए रंगों का ही इस्तेमाल होता था, जैसे पत्तियाँ और फूल। जब हम छोटे थे तो हम ज़्यादातर दीवारों पर पेंटिंग बनाते थे। हम कपड़े या कागज़ पर शायद ही कभी पेंटिंग बनाते थे। आजकल हम कपड़े और कैनवास पर भी पेंट करते हैं और हम यहाँ तक कि बर्तन, लकड़ी के सामान और कांच की भी, कांच पर भी पेंटिंग बनाते हैं। नेहा आगे पूछती है, क्या आप हमें प्राकृतिक रूप से रंग बनाने के बारे में कुछ और बता सकती हैं? नमिता ने इस पर जवाब दिया, मेरे बचपन में हम घर पर ही रंग बनाते थे। हम छोटी लता जैसे पौधों की लाल पत्तियाँ को रगड़ कर और निचोड़ कर रंग निकालते थे। जैसे हर सिंगार के फूलों की डंडियों से ऑरेंज रंग हासिल करते थे और अपराजिता फूलों से नीला रंग बनाते थे। पीपल के पेड़ की छाल और बबूल से के गोंद को मिलाकर ब्राउन ब्लैक रंग बनाया जाता था। अगर रंग सही से बन जाए तो गोंद उन्हें कागज पर फैलाने से रोकता था।
हालाँकि ये रंग धीरे धीरे फीके पड़ जाते थे। आजकल हम पोस्टर कलर्स और फैब्रिक पेस्ट का इस्तेमाल करते हैं, जो ज़्यादा चमकीले होते हैं, ये सुंदर भी दिखाई देते हैं और ये परमानेंट भी होते हैं, यानी ये काफ़ी समय तक चलते हैं। आगे नेहा ने पूछा, और उस ब्रश का, ब्रश के बारे में क्या? उस समय आप कैसा ब्रश इस्तेमाल करते थे? नमिता जी ने इस पर जवाब दिया, ओह, तब हम, तब हमारे पास वास्तव में ब्रश नहीं होते थे। हम पतले बाँस की डंडियों को लेकर उनकी नोक को चाकू से तेज करते थे। यह कुछ ऐसा था जैसे कि एक निब वाला पेन बनाना। फिर हम उन्हें रंग में डुबोकर इस्तेमाल करते थे, लेकिन तीस तीस साल पहले इसमें बदलाव आना शुरू हो गया। जो एनजीओ मधुबनी कला को बढ़ावा देने लगे थे, उन्होंने हमें पेन, ब्रश और दूसरी कला सामग्री उपलब्ध कराई। नेहा ने आगे पूछा, क्या मधुबनी कला पारंपरिक रूप से साल के किसी खास समय जैसे त्योहार के दौरान ही की जाती थी? नमिता जी ने जवाब दिया रंग बिरंगी मधुबनी पेंटिंग जिससे ज़्यादातर लोग परिचित हैं, आमतौर पर फैमिली सेलिब्रेशन खासकर शादियों के लिए बनाई जाती थी। हम शादी समारोह के महत्वपूर्ण हिस्सों को पेंट करते थे। दिवाली, होली या छठ पूजा जैसे त्यौहार के दौरान हम अष्टदल अरिपन बनाते थे। अब अष्टदल अरिपन क्या है कि ये चावल चावल के आटे और पानी को के मिक्सन से बनी एक रंगोली है, जिसे अष्टदल कहा जाता है। तो हम अष्टदल बनाते थे, हम अपने आँगन की, आँगन को गीली मिट्टी से लीपते थे और फिर फर्श पर अष्टदल बनाते थे। नेहा ने पूछा, क्या आप हमें मधुबनी कला के इस्तेमाल किए जाने वाले कुछ डिज़ाइन के बारे में बता सकती हैं? नमिता जी ने इस पर जवाब दिया हम अधिकतर नेचुरल डिज़ाइन पर ध्यान देते हैं। हम गाय, सांप, कछुए की तस्वीर बनाते हैं। हालाँकि तोता और मछली का इस्तेमाल बहुत अधिक होता है। मछली को हमारी संस्कृति में शुभ माना जाता है और कछुए को स्टेबिलिटी यानी स्थिरता का प्रतीक माना जाता है। नेहा ने आगे पूछा, मैंने देखा है कि कपड़ों पर बहुत सी बॉर्डर डिज़ाइन होती है, क्या इनमें कोई खास डिज़ाइन का इस्तेमाल किया जाता है? इस पर नमिता जी ने जवाब दिया कि मेरी माँ के समय में जब ज़्यादातर पेंटिंग दीवारों पर शादी और अन्य सेलिब्रेशन के लिए बनाई जाते थे तो बॉर्डर में कलश और इसी तरह की पारंपरिक पेंटिंग का बार बार चित्र बनाया जाता था। आजकल कपड़ों पर खास साड़ियों पर हम गाय, सांप और एक दूसरे की ओर मुँह किए हुए मोरों के जोड़े को बनाते हैं। हम बॉर्डर डिज़ाइन के लिए फूलों और लताओं का भी इस्तेमाल करते हैं, यानी जो बॉर्डर होता है इसमें कपड़ों में, उसमें बेलों को बनाया जाता है, बेल की डिज़ाइन बनाई जाती है और फूल पंखुड़ी भी बनाई जाती हैं। और पक्षी और जैसे तोते और मोर, ये भी बहुत आम है।
नेहा ने आगे कहा, यह बहुत ही आकर्षक है नमिता जी। क्या आप हमें बता सकती हैं कि एनजीओ ने इस कला को बढ़ावा देने के लिए आपकी कैसे मदद की है? नमिता जी ने जवाब दिया कि मेरी पीढ़ी के साथ चीज़ें बदलने लगी। जब एनजीओ ने इस कला को बेहतर बनाने में मदद की, एनजीओ ने हमारे एनजीओ ने हमारे लिए तीन से छः महीने तक चलाने वाले आर्ट कोर्स को आयोजित किया। इन कोर्सेज में हमें आधुनिक रंगों और उनके इस्तेमाल से परिचित कराया गया। एनजीओ हमारे द्वारा बनाई गई पेंटिंग्स को बेचने में भी मदद करती हैं और इस तरह हमें और इनकम हासिल हो जाती है। नेहा ने आगे पूछा, क्या आपको लगता है कि इस कला ने महिलाओं को सशक्त बनाया है कि मतलब कि वो इंडिपेंडेंट हो गई हैं, मतलब पावरफुल बनाया है इस कला ने? तो नमिता जी ने इस पर जवाब दिया, जैसे कि मैंने पहले ही कहा था, यह कला महिला द्वारा घर की दीवारों पर बनाई जाती थी। अपने घरेलू काम निपटाने के बाद वे अपनी खाली समय में चित्र बनाते थे। पहले पुरुष इस कला में कोई रुचि नहीं लेते थे, मतलब कोई इंटरेस्ट नहीं लेते थे। अब उनमें से कुछ ने इसमें, इस कला में इंटरेस्ट लेना शुरू किया है, लेकिन ज़्यादातर महिलाएँ ही इस कला से जुड़ी हुई देखी गई हैं। जैसे महासुंदरी देवी और दुलारी देवी, ये ऐसी कलाकार हैं जिनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। अगर आप उनकी कला देखेंगे तो आप दंग रह जाएँगे। इस कला ने हमारे लिए एक बेहतर भविष्य निश्चित करने में मदद की है। अब महिला अपने बच्चों को शिक्षित करने में भी इंटरेस्ट लेती हैं ताकि वे और उनके बच्चे कला का सही इस्तेमाल कर सके। शिक्षा के साथ वे अपनी कला को भी बढ़ा, बढ़ावा देना, दे रही हैं और साथ ही अपने जो व्यवसाय है, मतलब अपनी जो इनकम है, उसको भी बेहतर तरीके से संभालने में भी अब सक्षम हो चुकी हैं, मतलब स्ट्रोंग बन चुकी हैं। नेहा ने कहा, क्या नेहा ने पूछा, क्या मधुबनी कलाकारों को सरकार से कोई मदद मिली है, कोई लाभ मिलता है? नमिता के इस पर जवाब देती है, हाँ हमें मिलता है। हमें अक्सर दिल्ली और दूसरे शहरों में आर्ट एग्जीबिशन और मेलों में भाग लेने के लिए इनवाइट किया जाता है। मेरी एक दोस्त है जो रांची से है और उसे मधुबनी कला के लिए स्टेट लेवल का पुरस्कार भी मिला हुआ है। अब वह पूरी तरीके से इसी कला पर ध्यान दे रही है। नेहा ने आगे पूछा, हमें बताइए कि यह लोकल आर्ट ग्लोबल में कैसे बदला? लोकल आर्ट मतलब कि ग्रामीण इलाका, जैसे पहले ये छोटे स्तर पर था, अब ग्लोबल मतलब कि इंटरनेशनली ये कैसे मशहूर हो गया। नमिता ने जवाब दिया कि सही कहा आपने, हमारी कला वैश्विक स्तर, ठीक है, मतलब ग्लोबल स्टेज पर विश्व में फैल चुकी है और इसके लिए बाजार भी बढ़ चुके हैं। इसके कुछ बड़े कारण हैं, जैसे हमारे गांवों में जैसे पिलखवार की दुर्गा देवी से कुछ कलाकार नियमित रूप से विदेश जाते रहते हैं और एग्जीबिशन में भाग भी लेते हैं।
उसी समय कई विदेश हमारे गाँव भी आते हैं, उन्हें हमारे प्रोडक्ट पसंद आते हैं और वे हमारी कला में इंटरेस्ट लेने लगते हैं। जापान में एक म्यूज़ियम भी है, जहाँ मधुबनी चित्रकला मतलब मधुबनी पेंटिंग्स हैं, वो रखी गई हैं। भारत में मधुबनी पेंटिंग का प्रदर्शन दिल्ली के प्रगति मैदान में क्राफ्ट म्यूज़ियम में भी किया जाता है। नेहा ने आखिर में कहा कि आपके स, आपके समय के लिए धन्यवाद नमिता जी। आपकी कला फले फूले और नई पीढ़ी इसे जारी रखे। मुझे आपकी कला बहुत पसंद है और वास्तव में मैं आपसे कुछ क्वेश्चन कवर भी खरीदना चाहूँगी। इसके बाद नमिता जी का आखिरी जवाब, धन्यवाद, thank you. जितनी अधिक यह कला फले फूलेगी फलेगी फूलेगी, उतना ही हम खुश होंगे। और इसी के साथ इनका यहाँ पर इंटरव्यू ख़त्म होता है। उम्मीद है आपको चैप्टर भी अच्छे से समझ आया होगा। इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर में जल्दी ही वीडियो अपलोड कर दूंगा, इस जिसका लिंक आपको वीडियो के आखिर में या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। आज।